हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज आप सभी के लिए Current affairs का एक most important topic Padma Puraskar से संबंधित इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाया है। 2021 के गणतंत्र दिवस के अवसर पर Padm puruskar प्रदान किया गया है। तो इन सब प्रश्नों को देख लेते हैं जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि Padm puruskar की घोषणा किस दिन की जाती है? तो Padm puruskar की जो घोषणा है हर साल गणतंत्र दिवस के अवसर पर की जाती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है तो उसके अवसर पर Padm puruskar की घोषणा की जाती है। और दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि 2021 में 119 लोगों को यह Padm puruskar से सम्मानित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Padm puruskar को कौन प्रदान करता है? तो Padm puruskar को राष्ट्रपति प्रदान करते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा, राष्ट्रपति Padm puruskar को प्रदान करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2021 में Padm puruskar से कितने लोगों को सम्मानित किया गया है? 2021 में जो गणतंत्र दिवस के अवसर पर यह पुरस्कार प्रदान किया गया है, टोटल 119 लोगों को प्रदान किया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, 119 लोगों को Padm puruskar से सम्मानित किया गया है। चलिए आगे देखते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप याद रखिएगा कि 2021 में जो Padm puruskar है, Padm vibhusan जो 7 लोगों को दिया गया है और पद्म भूषण जो है बीस लोगों, 10 लोगों को दिया गया है और Padm sri जो 102 लोगों को दिया गया है। इसके साथ आप याद रखिएगा दोस्तों कि 2020 में जो Padm puruskar है तो पद्म जो विभूषण है 7 लोगों को दिया गया है और Padm bhusan जो है 16 लोगों को दिया गया है और Padm sri जो है 118 लोगों को दिया गया है। आप 2021 के साथ साथ 2020 में कितने लोगों को पुरस्कार दिया गया है उसको भी आप साथ में याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2021 में Padm vibhusan से कितने लोगों को सम्मानित किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर है सी सेवन, 7 लोगों को Padm vibhusan से सम्मानित किया गया है। चलिए इनके नाम को देख लेते हैं कि किन किन लोगों को पद्म भूषण 7 लोगों को दिया गया है। तो पहले नंबर पे है सुदर्शन साहू को कला के क्षेत्र में दिया गया है जो उड़ीसा राज्य के हैं। दूसरे नंबर पे है नरेंद्र सिंह कपानी, इनको मरणोपरांत दिया गया है। इसको आप याद रखिएगा कि विज्ञान के क्षेत्र में जो अमेरिका राज्य के हैं, अमेरिका देश के हैं दोस्तों, आपके तीसरे नंबर पे हैं एस पी बालासुब्रमण्यम, इनको भी मरणोपरांत पद्म विभूषण दिया गया है। आपका नेक्स्ट है कि डॉक्टर वेल्ले मुनाफा हेगड़े को भी चिकित्सा के क्षेत्र में दिया गया है। आपका नेक्स्ट है कि बीबी लाल अन्य पुरातत्व के क्षेत्र में दिया गया है। छठे नंबर पे आपके हैं कि मौलाना वहीदुद्दीन खान को ये भी ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। और शिंजो एबी को जो जन सेवा के लिए दिया गया है, ये जापान देश के हैं, इनको भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2021 में पद्म विभूषण मरणोपरांत किसे दिया गया है? कि 2021 में जो पद्म विभूषण है इनको मरणोपरांत दिया गया, इसको आप याद रखिएगा दोस्तों। ये एग्जाम में क्वेश्चन आपके पूछे जा सक-, पूछे जा सकते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए एस पी बाला सुब्रमण्यम को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2021 में पद्म भूषण से कितने लोगों को सम्मानित किया गया है? दोस्तों एक होता है पद्म विभूषण, एक होता है पद्म भूषण और एक होता है पद्मश्री। इस क्रम को आप याद रखिएगा। यहाँ पे लिखा है पद्म भूषण, तो पद्म भूषण 10 लोगों को प्रदान किया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। इन 10 लोगों को प्रदान किया गया है उनके नाम को देख लेते हैं। पहले नंबर पे है सुमित्रा महाजन, जो जन सेवा के लिए दिया गया है, मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं। दूसरे नंबर पे है चंद्रशेखर कुंवारा, जो साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में दिया गया है, कर्नाटक राज्य के हैं। और तीसरे नंबर पे है तरुण गोगोई कृष्ण नायर, जो शांता कुमार को दिया गया है, कला के क्षेत्र में दिया गया है। आपका नेक्स्ट, नेक्स्ट नंबर के हैं तरलोचन सिंह, जो जनसेवा के लिए दिया गया है। पाँचवें नंबर पे है रजनीकांत देवदास, जो व्यापार उद्योग के लिए दिया गया है, जो महाराष्ट्र राज्य के हैं। छठे नंबर पे हैं कल्बे सादिक, जो धर्म के लिए दिया गया है, जो उत्तर प्रदेश के हैं। सातवें नंबर पे है केशु भाई पटेल को, जो जनसेवा के लिए दिया गया है, गुजरात राज्य के हैं। नेक्स्ट कुछ देखते हैं रामविलास पासवान को, जो जनसेवा के लिए दिया गया है, ये भी बिहार राज्य के हैं। नौवें नंबर पे है नृपेंद्र मिश्र, जो लोक सेवा के लिए दिया गया है, उत्तर प्रदेश के हैं। दसवें नंबर पे है कृष्ण नायर शांता कुमार, इनको कला के क्षेत्र में दिया गया है, जो केरल राज्य के हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों यहाँ पे पद्मश्री लिखा है। पद्मश्री के क्षेत्र में 2021 में पद्मश्री से कितने लोगों को सम्मानित किया गया है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए 102। दोस्तों यहाँ पे आप क्रम याद रखिएगा, पद्म पहले नंबर पे आता है पद्म विभूषण। पद्म विभूषण में दोस्तों Padm vibhusan में सात लोगों को दिया गया है, पद्म भूषण में दस लोगों को और पद्मश्री में एक सौ दो लोगों को दिया गया है। तो टोटल मिला के दोस्तों इस साल जो Padm puruskar दिया गया है एक सौ उन्नीस लोगों को दिया गया है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2020 में कुल कितने लोगों को Padm puruskar दिया गया है? तो 2020 में टोटल 141 लोगों को Padm puruskar दिया गया था। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो 2020 में Padm vibhusan में दोस्तों याद रखिएगा कि Padm vibhusan में सात लोगों को दिया गया था, पद्म भूषण में सोलह लोगों को और पद्मश्री में एक सौ अट्ठारह लोगों को। 2020 में टोटल 141 लोगों को Padm puruskar प्रदान किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Padm puruskar से जो Padm puruskar होता है ये तीन पुरस्कार कौन-कौन से होते हैं? तो Padm puruskar में जो तीन पुरस्कार होते हैं तो Padm vibhusan होते हैं, पद्म भूषण होता है और पद्मश्री होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप याद रखिएगा जो Padm vibhusan और पद्म भूषण और पद्मश्री जो होता है यह पुरस्कार जो होता है विभिन्न विषयों गतिविधियों के क्षेत्रों अर्थात कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक सामाजिक, सामाजिक कार्य, सर्व सार्वजनिक मामले, विज्ञान एवं वैज्ञानिक, इंजीनियरिंग, व्यापार एवं उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा, खेल, नागरिक सेवा में प्रदान किए जाते हैं। इन सबको भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पह-, पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है भारत रत्न है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि दूसरा जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है भारत का Padm vibhusan है और तीसरे नंबर पे जो है पद्म भूषण है और चौथे नंबर पे जो है पद्मश्री है। इनको याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी को भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली महिला है। इस प्रश्न को आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है प्रश्न दोस्तों, सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार से कितने लोगों को सम्मानित किया गया था? तो सबसे पहले जो भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था चंद्रशेखर वेंकटरमन को, चक्रवर्ती राजगोपालचारी को और सर्वपल्ली राधाकृष्णन को, इन तीनों लोगों को सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत रत्न पाने वाले सबसे युवा शख्स कौन सा है, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा कि भारत रत्न पाने वाले सबसे युवा शख्स सचिन तेंदुलकर हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। दोस्तों यहाँ पे आप याद रखिएगा, यदि खेल के क्षेत्र में पूछता है कि क्रिकेट में खेल के क्षेत्र में भारत रत्न पाने वाले सबसे युवा शख्स सचिन तेंदुलकर ही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न अब तक कितने गैर नागरिकों को दिया जा चुका है? तो भारत रत्न जो है अब तक जो गैर नागरिक है तो खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया है, इसके साथ नेल्सन मंडेला को दिया गया है। इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। दो लोगों को भारत रत्न अब तक गैर नागरिकों को दिया जा चुका है। तो दोस्तों।